Hello friends, good afternoon. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग UP Police Constable एग्जाम 2024 में पूछे जा सकने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, ये सारे क्वेश्चंस हमारे आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले प्रश्नों के सभी टॉपिक्स, प्रश्नों के लेवल व प्रश्नों के ट्रेंड्स, इसके अलावा दोस्तों आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछे गए प्रश्नों को पूरी तरह से एनालाइज करके बनाया गया एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि UP Police Constable के रिटन एग्जाम में आप लोग अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, वर्ष 2023 में अंतर्राष्ट्रीय मुख्य न्यायाधीश सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? करंट का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल आपके ट्रेंड में है। क्वेश्चन है हमारा, वर्ष 2023 में अंतर्राष्ट्रीय मुख्य न्यायाधीश सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो ये लखनऊ में किया गया है। कहाँ पे? लखनऊ में। अब दोस्तों करंट से हमारा क्वेश्चन आया हुआ है, तो इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चंस बनेंगे अधिकांश प्रश्नों को हम लोग यहीं पे कवर करेंगे। यही हमारे प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी होगी कि जिस भी टॉपिक्स को हम लोग उठाएंगे उस टॉपिक्स के अधिकांश प्रश्नों को पूरे एक्स्ट्रा फैक्ट के जरिए दोस्तों कवर करने का प्रयास करेंगे। ध्यान देंगे आप लोग, सारे फैक्ट सिलेक्टेड रखे गए हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, चौदहवां हिमालय दिवस 2023 कब मनाया गया? करंट रिलेटेड है दोस्तों, ध्यान रखेंगे महत्वपूर्ण दिवस से। चौदहवां हिमालय दिवस 2023 कब मनाया गया? तो 9 सितंबर को मनाया गया है। नेक्स्ट है, दुनिया का आठवां अजूबा कौन सा मंदिर बना है? दुनिया का आठवां अजूबा कौन सा मंदिर बना है? तो अंकोरवाट मंदिर है जो कि कंबोडिया में स्थित है। नेक्स्ट है, मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोजेक्ट किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया? तो संस्कृति मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, किस राज्य की लाकडोंग हल्दी को जीआई टैग दिया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जीआई टैग से। किस राज्य की लाकडोंग हल्दी को जीआई टैग दिया गया है? तो मेघालय की है। नेक्स्ट है, अर्जेंटीना के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो जेवियर मिलेई हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो दो लोगों को किया गया है, डेनियल वेरेन वोइम को और अली अबू अवाद को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा विष्णुदेव साय। नेक्स्ट है, सड़सठवें राष्ट्रीय स्कूल खेल 2023 कहाँ आयोजित हुए हैं? तो जम्मू कश्मीर में आयोजित किया गया है। कहाँ पे? जम्मू कश्मीर में। आगे चलते हम लोग, अगला पॉइंट क्या है दोस्तों, अंतरराष्ट्रीय चीनी संगठन यानी कि आईएसओ का नया अध्यक्ष देश कौन बना है? तो भारत है। कौन है? भारत है। दोस्तों ध्यान रखेंगे आप लोग, प्रिपरेशन आप लोग कहीं से भी कीजिए, ऑनलाइन कीजिए या फिर ऑफलाइन कीजिए, आपका जो पाठ्यक्रम है आपके सिलेबस में जो पूरी तरह से मेंशन किया हुआ है उनको फोकस रखने का प्रयास करें, हो सके तो नोट डाउन कर लें। और जब आप प्रिपरेशन करें आप देखें कि वो सारे टॉपिक जहाँ से हमारे एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाने वो हमारे कवर हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं। अगर नहीं हो रहे हैं दोस्तों तो समझ लीजिए कि हम दिशाहीन चल रहे हैं। ऐसा ना कीजिए किसी भी वीडियोस को आप लोग ओपन कीजिए, एक मिनट देखिए, दो मिनट देखिए, कहीं से कुछ भी पढ़ लीजिए, पढ़ते चले जाइए, आप बिना पाठ्यक्रम को फोकस किए हुए तो इसका कोई अर्थ निकलने वाला नहीं है। जब तक आप लोग पूरे पाठ्यक्रम को अच्छी तरह से फोकस नहीं करेंगे, उनके एक्स्ट्रा फैक्ट को पूरी तरह से कवर नहीं करेंगे दोस्तों, तब तक अच्छी प्रिपरेशन नहीं हो पाएगी। हम लोग जानते हैं काफ़ी इंतजार के बाद में वैकेंसी आई हुई है, तो इसको ऐसे ही अपने हाथ से न जाने दें। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के नवीनतम हस्ताक्षरकर्ता राष्ट्र कौन सा है? तो कांगो गणराज्य है। नेक्स्ट है, भारत का पहला वेटलैंड शहर कौन सा बनेगा? तो उदयपुर है, जो कि राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट है, हार्ट कुक्ड मील योजना किस राज्य सरकार की योजना है? तो उत्तर प्रदेश की है। ध्यान देंगे आप लोग, यूपी स्पेशल करंट का क्वेश्चन है, most important. Hot cooked meal योजना किस राज्य सरकार की योजना है? तो उत्तर प्रदेश की है। नेक्स्ट है, विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस 2023 कब मनाया गया? दस अक्टूबर को। कब? 10 अक्टूबर को। नेक्स्ट है, वर्ष 2022 के लिए राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान किसे प्रदान किया गया? तो उत्तम सिंह को। किन्हें? उत्तम सिंह को। नेक्स्ट देखेंगे, देश का पहला टेलीकॉम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस किस राज्य में बनाया जाएगा? तो ये भी उत्तर प्रदेश में बनाया जाएगा, ध्यान रखेंगे आप लोग। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? भारतीय वायुसेना यानी कि इंडियन एयरफोर्स के नए उप प्रमुख कौन बने हैं? तो अमनप्रीत सिंह है। कौन है? अमनप्रीत सिंह। नेक्स्ट है, भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो महेंद्र सिंह धोनी है। और करंट का लास्ट क्वेश्चन यहाँ से है दोस्तों, किस राज्य ने मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना की शुरुआत की है? तो बिहार राज्य सरकार के द्वारा किया गया है। रिवीजन जरूर करेंगे दोस्तों, क्वेश्चंस कैसे भी घुमा के भी पूछे जाते हैं, ये कॉन्सेप्ट से दो क्वेश्चन निकाल लिए जाते हैं, तो अगर रिवीजन नहीं करते तो दोस्तों थोड़ा सा कन्फ्यूजन क्रिएट होता है। अगर क्वेश्चन मिस करते हैं तो दोस्तों उसका भी हमें असर पड़ता है, यानी कि हमारे क्वेश्चंस कम हो जाते हैं, नंबर कम हो जाते हैं, और अगर क्वेश्चन दोस्तों हमारे गलत हो जाते हैं तो निगेटिव मार्किंग अलग से झेलनी पड़ जाती है। चलते हैं दोस्तों, थोड़ा सा पीडीएफ के बारे में बात करेंगे, पुनः क्वेश्चन की ओर चलेंगे। चार पीडीएफ यहाँ पे लगा हुआ है हमारा, ध्यान देंगे आप लोग। सबसे पहले UP Police Constable के बारे में ही बात कर लेते हैं, जिसका हम लोग यहाँ पे प्रिपरेशन कर रहे हैं। इसमें जो आपका पाठ्यक्रम दोस्तों GK GS आपका जनरल साइंस भी शामिल है, करंट अफेयर्स, पुलिस व्यवस्था से संबंधित सामान्य सचेतता के क्वेश्चंस, आपका यूपी स्पेशल व सामान्य हिंदी, इनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल चालीस पीडीएफ के जरिए अच्छी तरह से कंप्लीट किया जा रहा है। पेड फीस हंड्रेड रुपीज़ रखी गई। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है, जहां पे आप लोग मैसेज कर कर पीडीएफ ले सकते हैं या फिर इस नंबर पर डायरेक्टली कॉल करके आप लोग दोस्तों बात भी कर सकते हैं। नेक्स्ट पीडीएफ देखेंगे, एसएससी जीडी 2024 20 फरवरी से इसका भी एग्जाम स्टार्ट हो रहा है। इसमें जो पाठ्यक्रम दोस्तों GK GS आपका जनरल साइंस, करंट अफेयर्स और सामान्य हिंदी, इनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ के जरिए कवर की गया, किया गया है। पेड फीस फिफ्टी रुपीज़ रखी गई। व्हाट्सएप नंबर आप लोगों के सामने है। नेक्स्ट है Bihar SSC ten plus two two दो हज़ार तेईस, ये भी फरवरी में कंडक्ट करवाया जाएगा। इसमें जो पाठ्यक्रम सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान और करंट अफेयर्स, इनके भी पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट किया गया है। पेड फीस फिफ्टी रुपीज़ रखी गई है। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है, जहां पे आप लोग मैसेज कर कर पीडीएफ ले सकते हैं या पीडीएफ के बारे में डायरेक्टली दोस्तों कॉल कर कर इस पर बात भी कर सकते हैं। अब ध्यान देंगे यहाँ पे दो बातें। सबसे पहले दोस्तों बिहार एसएससी और एसएससी जीडी का कंबाइन नहीं बन सकता, उसका कारण है हम लोग जानते हैं कि एसएससी जीडी के पाठ्यक्रम में हिंदी शामिल है, बिहार एसएससी में हिंदी शामिल नहीं है। बिहार एसएससी में बिहार जीके यानी बिहार स्पेशल से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एसएससी जीडी में नेशनल लेवल के क्वेश्चन पूछे जाएंगे।
उसके बाद में दोस्तों बिहार एसएससी में आपके जनरल साइंस यानी सामान्य विज्ञान का अच्छा खासा वेटेज है, लगभग सामान्य विज्ञान से 25 क्वेश्चन के आसपास पूछे जाएंगे, लेकिन एसएससी जीडी में सामान्य विज्ञान के क्वेश्चंस कम पूछे जाएंगे। तो जो क्वेश्चन का ट्रेंड है काफ़ी डिफरेंस है। अब हम लोग किसी भी क्वेश्चन पे रिस्क नहीं ले सकते, इसलिए कंबाइन नहीं बनाया जा सकता। बाकी जो आपका मैथ और रीजनिंग बचता है दोस्तों, ऑलरेडी आप लोग इनके वीडियोस देख के प्रैक्टिस कर लेते हैं, तो कम से कम समय में बिना इधर उधर भटके आप लोगों की प्रिपरेशन अच्छे ढंग से कंप्लीट हो जाती है। ध्यान रखेंगे दोस्तों, ठंडी का मौसम चल रहा है, लेकिन हम लोगों को अपने प्रिपरेशन को भी इग्नोर नहीं रखने हैं। हम लोग जानते हैं दोस्तों, जीवन में जब भी किसी भी चीज़ का रिजल्ट निकल कर आता है तो उसमें लिख कर नहीं आता कि एग्जाम के समय समय मौसम कैसा था, परेशान थे हम, बीमार थे, किसी मजबूरी में फंस गए थे। रिजल्ट में केवल एक ही बात लिख के आता है कि आप होने वाले एग्जाम्स में पास हुए या फेल, और जवाब भी एक ही देना होता है कि हमारी हार हुई इस एग्जाम में या जीत हुई। तो ध्यान रखेंगे आप लोग। लास्ट पीडीएफ है यूपीपीएससी आरओ एरओ के पीटी एग्जाम का, फरवरी में भी कंडक्ट करवाया जाएगा। दोस्तों इसमें जो आपका पाठ्यक्रम है सामान्य अध्ययन 140 क्वेश्चन और सामान्य हिंदी के छः चैप्टर से 60 क्वेश्चन, इनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट किया जा रहा है। पेड फीस हंड्रेड रुपीज़ रखी गई। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है सामने है। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है दोस्तों अगला हमारा, भारत के किस राज्य की सीमा नेपाल के साथ सबसे लंबी लगती है? क्वेश्चन पे ध्यान देंगे, भारत के किस राज्य की सीमा नेपाल के साथ सबसे लंबी लगती है? तो उत्तर प्रदेश की। किसकी? उत्तर प्रदेश की। यानी यूपी स्पेशल से क्वेश्चन आया हुआ है। अब इस टॉपिक से जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं यहीं पे हम लोग कवर कर लेंगे पूरे एक्स्ट्रा फैक्ट के जरिए, कोई भी क्वेश्चन हमारा मिस नहीं होने वाला दोस्तों। वो सारे फैक्ट जहां से क्वेश्चंस बन सकते हैं, हमारे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, हमारे सिलेबस में दिया गया है, पूरी तरह से दोस्तों आप लोगों को कवर करवाया जा रहा है। जरूरत है अब आप लोगों को गंभीरता से प्रिपरेशन करने की, या फिर मैं कहूँगा बेटर होगा अगर पीडीएफ लेते हैं आप लोग और वहाँ पे दोस्तों अगर उनका प्रिंट आउट भी निकलवा लेते हैं और अंडर लगा लाइन लगा के एक अच्छी प्रिपरेशन कर लेते हैं, पुनः एक बार रिवीजन कर लेते हैं, तो एक अच्छे खासे ढंग से कम से कम समय में प्रिपरेशन आप लोगों की कंप्लीट हो जाती है। चलते हैं दोस्तों पहले क्वेश्चन की ओर, ध्यान दीजिएगा, ए टू जेड सारी चीज़ें बताई गई हैं। पहला है, भारत एशिया महाद्वीप में स्थित है, सभी लोग जानते हैं, लेकिन रिवीजन हो जाएगा। अगला है, भारत के कुल नौ पड़ोसी देश हैं, ध्यान देंगे आप लोग, भारत के कुल नौ पड़ोसी देश हैं, जिसमें सात देश स्थलीय सीमा से जुड़े हैं और दो देश जलीय सीमा से जुड़े हैं। अगला फैक्ट है, भारत और बांग्लादेश की सीमा की लंबाई कितनी है? तो चार हज़ार छियानबे पॉइंट दोस्तों दशमलव सात किलोमीटर, ध्यान रखेंगे, लेकिन एग्जैक्ट है ये, कभी कभी चार हज़ार छियानबे ही दिया आता है, ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पे थोड़ा सा नोट देख लेंगे, बांग्लादेश भारत के साथ सबसे लंबी सीमा तय करने वाला देश है, ये भी एक क्वेश्चन हो गया, बार बार पूछा आता है। इसके बाद चीन का नंबर है और फिर पाकिस्तान का नंबर है, यानी कि लंबाई में सीमा साझा करते हैं। नेक्स्ट है, गंगा नदी बांग्लादेश में किस नाम से जानी जाती है? तो पद्मा के नाम से। किस नाम से जानी जाती है? पद्मा के नाम से। अगला, कौन सा भारतीय राज्य तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है? तो त्रिपुरा है। कौन सा है? त्रिपुरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग दोस्तों, क्या रहा है हमारा, कौन सा राजमार्ग भारत को, ध्यान देंगे आप लोग, कौन सा राजमार्ग भारत एवं पड़ोसी देश से सारे क्वेश्चन आपके कवर हो रहे हैं जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट बनते हैं। क्वेश्चन है भारत का कौन सा राजमार्ग भारत को बांग्लादेश से जोड़ता है? तो नेशनल हाईवे नंबर 112 है। नेक्स्ट, ब्रह्म बांग्लादेश में गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त धारा, बांग्लादेश में गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त धारा को किस नाम से जाना जाता है? मेघना नाम से। नेक्स्ट, तीस्ता नदी जल विवाद, आप लोग सुने होंगे, हाईलाइटेड क्वेश्चन है। तीस्ता नदी जल विवाद भारत और किस देश के मध्य में है? तो बांग्लादेश के मध्य में। नेक्स्ट, भारत ने अपने किस पड़ोसी देश के साथ पंचशील समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो चीन के साथ। नेक्स्ट है, विश्व में किस देश की सीमा सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से लगती है? तो चीन की सीमा टोटल चौदह देशों के साथ सीमा साझा करती है। नेक्स्ट, भारत और चीन के बीच कौन सी सीमा स्थित है? तो मैकमोहन रेखा है। नेक्स्ट, भारत और पाकिस्तान के सीमा की लंबाई कितनी है? तो 3323 किलोमीटर है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट, भारत और पाकिस्तान के मध्य में कौन सी सीमा लगती है? तो रेड क्लिफ रेखा है। चीन के मध्य में मैकमोहन और पाकिस्तान के मध्य में रेड क्लिफ। नेक्स्ट है, पहली बार पाकिस्तान शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो चौधरी रहमत अली ने किया था। नेक्स्ट है, भारत का किस पड़ोसी के देश के साथ काला पानी क्षेत्रीय विवाद है? ये भी क्वेश्चन ध्यान देंगे, तो नेपाल के साथ है। नेक्स्ट, नेपाल की संसद का नाम क्या है? तो राष्ट्रीय पंचायत है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और लास्ट क्वेश्चन यहाँ से है, भारत और नेपाल के बीच कौन सी नदी सीमा बनाती है? तो काली नदी है। कौन सी नदी है? काली नदी है। ध्यान रखेंगे, रिवीजन जरूर करेंगे। आगे चलते हैं दोस्तों हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, प्रसिद्ध क्रिकेटर मोहम्मद शमी का संबंध उत्तर प्रदेश के किस जिले से है? सारे टॉपिक आप लोगों के क्लियर करवाए जा रहे हैं, एक एक तरह के हर तरह के दोस्तों जो ट्रेंड बनते हैं उस तरह से क्वेश्चंस को डाला जा रहा है और उस टॉपिक से जितने क्वेश्चंस बनते हैं एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में पूरी तरह से आप लोगों को कवर करवाया जा रहा है। ये भी यूपी स्पेशल से ही क्वेश्चन है, क्वेश्चन पे ध्यान देंगे। प्रसिद्ध क्रिकेटर मोहम्मद शमी का संबंध उत्तर प्रदेश के किस जिले से है? तो दोस्तों ये किस जिले से है? सॉरी दोस्तों, यहाँ पे क्या डाल दिया गया है, क्रिकेट डाल दिया गया, जो कि गलत हो जाएगा। हम लोग इनको आंसर में करेंगे। प्रसिद्ध क्रिकेटर मोहम्मद शमी का संबंध उत्तर प्रदेश के किस जिले से है, ये आंसर बनाना था, लेकिन यहाँ पे दोस्तों इनका एक आंसर डाल दिया गया है कि मोहम्मद शमी का प्रसिद्ध खिलाड़ी मोहम्मद शमी का संबंध किस खेल से है? तो क्रिकेट से है। ऐसा क्वेश्चन यहाँ पे बनना चाहिए था, जो कि अलग तरह से बन गया है। चलते हैं अब एक साथ सारा कवर कर लेते हैं, ध्यान देंगे आप लोग। एक तरफ दिया गया दोस्तों खिलाड़ी, यानी इनके नाम दिए गए हैं, फिर दोस्तों जनपद दिया गया है किस जिले से संबंधित है और किस खेल से संबंधित है, ये भी इसमें शामिल कर दिया गया है। शुरू करते हैं दोस्तों पहले से। सबसे पहले पारुल चौधरी, ये दोस्तों मेरठ से संबंधित हैं और ये एथलीट खेल से जुड़े हुए हैं। किस खेल से जुड़े हुए हैं? एथलीट खेल से जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट है अन्नू रानी। अन्नू रानी का संबंध मेरठ जिले से है। किस जिले से? मेरठ जिले से। क्वेश्चन को इस तरह से सेट किया जाता है दोस्तों ताकि आप लोगों को थोड़ा सा सहजता महसूस हो। मेरठ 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 जो आया उनको उठा लिया गया। तो अन्नू रानी का भी संबंध उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले से है और ये जेवलिन थ्रो के खिलाड़ी यानी कि भाला फेंक के। नेक्स्ट है अलका तोमर, क्या है दोस्तों? अलका तोमर, इनका संबंध भी मेरठ जिले से है और ये कुश्ती के खिलाड़ी हैं। किस खिला, किस खेल के खिलाड़ी हैं? कुश्ती के खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट देखेंगे प्रीति तोमर, मोस्ट इंपॉर्टेंट, बागपत जिले से आती हैं दोस्तों और इनका जो संबंध है वो एथलीट से है। किससे है? एथलीट से है। नेक्स्ट है रिंकू सिंह। रिंकू सिंह का संबंध उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ जिले से है और ये क्रिकेटर है। क्या है? क्रिकेटर है, ध्यान रखेंगे। आगे चलते हैं हम लोग। अगला पॉइंट क्या है दोस्तों? दीप्ति शर्मा। क्या है? दीप्ति शर्मा, इनका संबंध उत्तर प्रदेश के सहारनपुर जिले से है और ये भी दोस्तों क्रिकेट है, यानी कि क्रिकेट खेलते हैं, क्रिकेटर हैं ये। नेक्स्ट है पूनम यादव। पूनम यादव का संबंध उत्तर प्रदेश के आगरा जिले से है और यह भी एक क्रिकेटर हैं। क्या है? क्रिकेटर है। नेक्स्ट है सुमन देवी। सुमन देवी का संबंध उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिले से है और ये भी एक क्रिकेटर है। क्वेश्चन कैसे भी जिले से पूछा जाए, इनके खेल से संबंधित कि किस खेल के खिलाड़ी हैं पूछे जाए, आप लोग कवर कर लेंगे। नेक्स्ट है सरिता। सरिता का संबंध उत्तर प्रदेश के देवरिया जिले से है। क्वेश्चन घुमा दिया जाए कि प्रसिद्ध खिलाड़ी सरिता या प्रसिद्ध हैंडबॉल खिलाड़ी सरिता उत्तर प्रदेश के किस जिले से संबंधित है, तो देवरिया से संबंधित है। क्वेश्चन कैसे भी घुमाया जाता है, इसीलिए रिवीजन आवश्यक होता है। तो सरिता देवरिया जिले से और ये हैंडबॉल खेल से संबंधित है। नेक्स्ट है साक्षी कुमारी। साक्षी कुमारी का संबंध उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद से है और ये कबड्डी से हैं। किससे? कबड्डी से हैं। आगे चलेंगे आशीष कुमार। आशीष कुमार का संबंध उत्तर प्रदेश के प्रयागराज जिले से और जूडो के खिलाड़ी हैं। किसके? जूडो के खिलाड़ी हैं। चलेंगे आगे दोस्तों हम लोग। अगला क्या है दोस्तों हमारा? ललित उपाध्याय। ललित उपाध्याय का संबंध उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिले से है और ये हॉकी खेलते हैं। क्या खेलते हैं? हॉकी खेलते हैं। नेक्स्ट है सौरभ चौधरी, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये मेरठ जिले से संबंधित है और निशानेबाज के खिलाड़ी हैं। किसके? निशानेबाज के। नेक्स्ट है वंदना कटारिया, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये उत्तर प्रदेश के लखनऊ जिले से संबंधित है और किस खेल से संबंधित है? हॉकी से। किससे? हॉकी से। अक्षत कुमार। अक्षत कुमार का संबंध दोस्तों बागपत जिले से है। किस जिले से है? बागपत जिले से है और ये रोइंग के खिलाड़ी। किसके? रोइंग के। नेक्स्ट है मोनिका चौधरी, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बुलंदशहर से संबंधित है और ये एक एथलीट है। क्या है? एथलीट है। आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की ओर। अगला पॉइंट क्या है दोस्तों? ज्योति शुक्ला। ध्यान देंगे, ज्योति शुक्ला उत्तर प्रदेश के कानपुर जिले से संबंधित है और ये हैंडबॉल की खिलाड़ी है। किसके? हैंडबॉल की। नेक्स्ट है इंदु गुप्ता। इंदु गुप्ता क्या है दोस्तों? तो ये उत्तर प्रदेश के लखनऊ जिले से आते हैं और ये एक हैंडबॉल खेलते हैं। और लास्ट है विजय कुमार। विजय कुमार का भी संबंध उत्तर प्रदेश के लखनऊ जिले से और जूडो के खिलाड़ी। किसके हैं? जूडो के खिलाड़ी हैं। हम अपने तरफ से आप लोगों को सब कुछ दे रहे हैं, जरूरत है आप लोगों को प्रिपरेशन करने की। कम से कम समय में अच्छे खासे ढंग से दोस्तों आपकी वीडियोस को क्लियर किया जा रहा है, यानी आपके पूरे पाठ्यक्रम को यहाँ पे बनाया जा रहा है और आपके पीडीएफ में सब कुछ कम से कम समय में एग्जाम के समय में आप लोगों को दिया जा रहा है। अगर आप इस समय में कंटिन्यू रहते हैं तो दोस्तों अंत भला तो सब भला, ये आप लोग समझते हैं। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन कहाँ से दोस्तों, ध्यान देंगे। उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना की गई, ये क्वेश्चन उठाया गया है। यानी कि दोस्तों इसमें आपके यूपी जीके को शामिल किया गया। अभी हम लोगों ने यूपी करंट को पूरी तरह से कवर किया, अब यूपी जीके को यहाँ पे उठा लिया गया है। क्वेश्चन पे ध्यान देंगे, उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना की गई थी? तो नवाबगंज पक्षी विहार की, ये हमारा क्वेश्चन रखा गया था। अब चलेंगे यूपी जीके यानी यूपी स्पेशल से जितने स्टेटिक के क्वेश्चंस बनते हैं हम लोग एक साथ कवर करेंगे। ध्यान दीजिएगा, पहले महत्वपूर्ण नोट है, उत्तर प्रदेश का पहला व सबसे पुराना, दो तरफ से पूछा जा सकता है, पहला तो सबसे पुराना भी हो गया, पक्षी विहार नवाबगंज पक्षी विहार है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में उन्नाव जिले में की गई थी, ये भी ध्यान रखेंगे। वर्तमान में इसका नाम बदलकर सतीश चंद्रशेखर आजाद पक्षी विहार कर दिया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है आपका। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चौधरी चरण सिंह स्टेडियम उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो मुजफ्फरनगर में। नेक्स्ट है चौधरी चरण सिंह हवाई अड्डा, दोनों ध्यान देंगे। चौधरी चरण सिंह हवाई अड्डा उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये लखनऊ में है। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश के किस स्थान का दशहरी आम विश्व प्रसिद्ध है? तो मलिहाबाद, आप लोग नाम सुने ही हैं मलिहाबाद का लखनऊ में। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश का न्यूनतम साक्षरता दर वाला राज्य जिला कौन सा है? तो क्या है? श्रावस्ती है। ध्यान देंगे, जहां सबसे कम पूछा गया सबसे ज्यादा का क्वेश्चन भी साथ में हम सेट कर देते हैं। क्या रखा गया है? उत्तर प्रदेश का न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? तो श्रावस्ती है। और उत्तर प्रदेश का सबसे अधिक साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? तो गौतम बुद्ध नगर है। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश में यूरेनियम किस जिले में पाए जाते हैं? तो ललितपुर में पाया जाता है। उत्तर प्रदेश में परमाणु विद्युत केंद्र कहाँ पर स्थापित है? तो नरौरा में स्थापित है, ध्यान रखेंगे। अब चार क्वेश्चन एक साथ दोस्तों सेट किए गए हैं, ध्यान देंगे आप लोग। पहला है उत्तर प्रदेश में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? अस्सी है। उत्तर प्रदेश में राज्यसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? इकतीस है। उत्तर प्रदेश में विधानसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? चार सौ तीन है। और उत्तर प्रदेश में विधान परिषद सदस्यों की संख्या कितनी है? तो सौ है। ध्यान रखेंगे आप लोग, रिवीजन करेंगे। अब जैसे भी करें इन सभी प्रश्नों में आप लोग ट्रिक लगाएं, बार बार रट्टा मारें, लेकिन क्वेश्चंस को मिस नहीं कर सकते, याद रखने होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आगरा लखनऊ एक्सप्रेस वे, क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। आगरा लखनऊ एक्सप्रेस वे की लंबाई कितनी है? तो तीन सौ दो किलोमीटर है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? उत्तर प्रदेश में प्रथम रेलगाड़ी कब चलाई गई थी? स्टेटिक से है। उत्तर प्रदेश में प्रथम रेलगाड़ी कब चलाई गई थी? तो अठारह सौ उनसठ में प्रयागराज से कानपुर के बीच में। नेक्स्ट है, भारतवर्ष में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ की गई थी? तो पंतनगर में की गई थी। मोस्ट वन क्वेश्चन है यूपी जी के से। अब थोड़ा सा नोट देखेंगे। भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय उन्नीस सौ साठ में पंतनगर में स्थापित किया गया था, जिसका नाम गोविंद वल्लभ पंत कृषि विश्वविद्यालय है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ पर स्थित है? तो लखनऊ में। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? लखनऊ में। दोनों मिलते जुलते क्वेश्चन है, थोड़ा सा डिफरेंस है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश में आंवले का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? तो प्रतापगढ़ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे कम वर्षा होती है? तो मथुरा में। और उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो गोरखपुर में होती है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। ये थे दोस्तों यूपी जीके के क्वेश्चन। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कहाँ से आ रहा है दोस्तों? ध्यान देंगे आप लोग, करंट से आ रहा है, नेशनल लेवल के क्वेश्चंस उठाए गए हैं दोस्तों, ध्यान देंगे आप लोग। मोस्ट इंपॉर्टेंट वन लाइनर को भी कवर कर लिया गया है। क्वेश्चन क्या रखा गया है? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यानी कि एनएचआरसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो अरुण कुमार मिश्रा है, ये क्वेश्चन था। अब चलिए एक्स्ट्रा फैक्ट में चलते हैं, जहां से बहुत सारे क्वेश्चंस क्लियर होंगे। वो सारे फैक्ट जहां से क्वेश्चंस बने हैं दोस्तों पूरी तरह से कवर किया जा रहा है, ध्यान देंगे आप लोग। अब इंपॉर्टेंट नोट देखेंगे। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यानी कि एनएचआरसी के नए अध्यक्ष अरुण कुमार मिश्रा बने हैं। एनएचआरसी का पूर्ण नाम यानी कि फुल फॉर्म होता है national human rights commission, Hindi में बात करें तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। इसकी स्थापना हुई थी 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है, ध्यान रखेंगे। पूरा फैक्ट यहाँ से कंप्लीट हो गया, जहां से भी क्वेश्चंस बनेंगे हमारे कवर हो जाएंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? तो राजीव कुमार हैं। कौन है? राजीव कुमार है। नेक्स्ट, भारतीय थल सेना के नए प्रमुख कौन बने हैं? मनोज पांडे हैं। कौन है? मनोज पांडे। नेक्स्ट, भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश सीजीआई कौन बने हैं? तो धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ हैं। पचासवें भी डाल दिया गया, ये भी पूछ जाता है, धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ या भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन से नंबर के हैं? तो पचासवें नंबर के हैं, ये भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के नए अध्यक्ष कौन बने? तो एस सोमनाथ है। करंट में क्वेश्चन चल रहा है, ध्यान रखेंगे। चंद्रयान थ्री को भी आप लोग ध्यान रखेंगे, थोड़ा सा बात कर लेते हैं वहाँ पे। दोस्तों चंद्रयान थ्री हम लोग जानते हैं कि सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से दो बजकर पैंतीस मिनट पर लॉन्च किया गया था। कब? चौदह जुलाई 2023 को। डेट पे थोड़ा सा कंफर्म हो जाएंगे, चौदह जुलाई था। उसके बाद 23 अगस्त 2023 को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक लैंड हुआ। जिस स्थान पर लैंड हुआ था उसका भी नाम रखा गया था शिव शक्ति बिंदु, ये भी क्वेश्चन बन सकता है। एस सोमनाथ दोस्तों इसरो के अध्यक्ष हैं। इसरो का पूरा नाम होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। उसके बाद इसका मुख्यालय बंगलुरु में है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। किस रॉकेट से लॉन्च किया गया था? तो L V M three M four से लॉन्च किया गया था, ये भी। उसके बाद इसरो के द्वारा ही ये एक और दोस्तों लॉन्च किया गया जो सौर मिशन है आदित्य एल वन, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। ये सारे क्वेश्चन हैं जो बन सकते हैं, पीडीएफ में कंप्लीट कर दिया गया है। अगला क्या है?
भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? रोजर बिन्नी है। स्थापना कब हुई थी बीसीसीआई की? 1928 में। मुख्यालय इसका मुंबई में है। इसके सचिव यानी सेक्रेटरी कौन है? जयसिंह जैसा है और उपाध्यक्ष राजीव कुमार हैं। सारे फैक्ट क्लियर हो गए हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी की नई महानिदेशक कौन बनी है? तो रश्मि शुक्ला है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। संघ लोक सेवा आयोग यानी कि UPSC union public service commission के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? डॉक्टर मनोज सोनी है। अगला है परमाणु ऊर्जा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो अजीत कुमार मोहंती हैं। हाल ही में बाईसवें विधि आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ऋतु न्यायमूर्ति ऋतुराज अवस्थी हैं। सारे टॉपिक्स अब ये वर्तमान में जो नियुक्तियां हुई हैं वहां से उठा लिया गया है। अगला है भारत के नए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि सीएजी कौन है? तो गिरीश चंद्र मुर्मू हैं। और अगला है भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि एनएसए नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कौन है? तो अजीत डोभाल है। कौन है? अजीत डोभाल है। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्या दोस्तों? भारतीय खुफिया एजेंसी यानी कि रा, क्या दोस्तों? रा रिसर्च एंड एनालिसिस विंग इसका पूरा नाम होता है कि नए प्रमुख कौन बने हैं? तो रवि सिंह है। कौन है दोस्तों? रवि सिन्हा। कौन है? रवि सिन्हा है, ध्यान रखेंगे आप लोग। अगला है रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ कौन बनी है? तो जया वर्मा सिन्हा है। कौन है? जया वर्मा सिन्हा है। नेक्स्ट है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी कि एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव हैं। ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। ये थे दोस्तों करंट से क्वेश्चन। चलते हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा कहाँ से आ रहा है? भारत के प्रमुख मेले, उत्सव और त्योहार यूपी के कंप्लीट कर दिया गया, आप लोग जानते हैं, पुनः उनका रिवीजन भी नेक्स्ट वीडियो में करवाया जाएगा। क्वेश्चन क्या है? हार्नबिल महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो नागालैंड में। ये क्वेश्चन और आंसर था। आप चलिए एक साथ कवर करते हैं। एक तरफ दिया गया है भारत के प्रमुख महोत्सव या त्योहार और दूसरी तरफ संबंधित राज्य व केंद्र शासित प्रदेश, ये किस राज्य में कौन सा उत्सव, महोत्सव या पर्व मनाया जाता है। पहला क्या है? लोसर महोत्सव। सारे सिलेक्टर रख दिए गए हैं एक साथ। लोसर महोत्सव ये कहाँ पे मनाया जाता है? लद्दाख में। नेक्स्ट है आदिपुरम त्योहार, ये कहाँ पे आयोजित होता है? तमिलनाडु में। नेक्स्ट है गणगौर महोत्सव, मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो कि राजस्थान में मनाया जाता है। हरेला पर्व, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उत्तराखंड में मनाया जाता है। कहाँ पे? उत्तराखंड में। अगला है जल्लीकट्टू त्योहार, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये सारे दोस्तों, ये कहाँ पे मनाया जाता है? तमिलनाडु में। कहाँ पे? तमिलनाडु में। आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्या दोस्तों? संगई महोत्सव। क्या है? संगई महोत्सव, जो कि मणिपुर में आयोजित किया जाता है। उगादी पर्व ये कहाँ पे मनाया जाता है? कर्नाटक में। बिहुला महोत्सव, क्या बिहुला महोत्सव, ये कहाँ पे? बिहार में। अगला है अंबुबाची त्योहार, ये कहाँ पे मनाया जाता है? असम में। नेक्स्ट है त्रिशूर पूरम उत्सव, ये कहाँ पे आयोजित होता है? केरल में। कहाँ पे? केरल में। अगला है नव वर्ष पुथांडू, क्या है? नव वर्ष पुथांडू त्योहार, ये कहाँ पे आयोजित होता है? तमिलनाडु में। नेक्स्ट है बोनालू महोत्सव, जो कि तेलंगाना में मनाया जाता है। कहाँ पे? तेलंगाना में मनाया जाता है। आगे चलेंगे हम लोग।
अगला क्या है दोस्तों? चिथिराई महोत्सव, मोस्ट इंपॉर्टेंट चिथिराई महोत्सव जो कि तमिलनाडु में आयोजित होता है। योसंग त्यौहार ये मणिपुर में आयोजित होता है। पोंगल मोस्ट इंपॉर्टेंट बार बार पूछा जाता है, तमिलनाडु में आयोजित होता है। विश्व प्रसिद्ध धनु यात्रा महोत्सव जो कि ओडिशा में आयोजित होता है। वार्षिक गंगा सागर मेला, नाम आप लोग सुने होंगे, पश्चिम बंगाल में मनाया जाता है, यह आयोजित होता है। लो लोहरी महोत्सव पंजाब में आयोजित होता है। और लास्ट है सरहुल महोत्सव जो कि झारखंड में मनाया जाता है। कहाँ पे? झारखंड में मनाया जाता है। इतना कवर यहाँ से रखेंगे तो क्वेश्चन मिस नहीं होने वाले हैं। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या उठाएगा दोस्तों? हिंदी से उठा लिया गया महत्वपूर्ण रचना एवं रचनाकार, जितने इंपॉर्टेंट थे सारे उठा लिए एक साथ दोस्तों, ध्यान देंगे। चलते हैं, शुरू करते हैं। क्वेश्चन क्या रखा गया है? सिद्धांत शिरोमणि पुस्तक की रचना किसने की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, भास्कराचार्य इनके लेखक हैं, ध्यान रखेंगे। अब एक तरफ दिया गया है महत्वपूर्ण रचना है, दूसरी तरफ संबंधित लेखक के नाम दिए गए हैं। पहला क्या है? चिदम्बरा। क्या है? चिदम्बरा। इनके लेखक सुमित्रा नंदन पंत हैं। कौन है? सुमित्रा नंदन पंत हैं। नेक्स्ट है जूही की कली, मोस्ट इंपॉर्टेंट, लेखक कौन है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है। नेक्स्ट है रंगभूमि, इनके लेखक कौन है? मुंशी प्रेमचंद हैं। कौन है? मुंशी प्रेमचंद हैं। अगला है यशोधरा, लेखक कौन है? मैथिली शरण गुप्त हैं। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्या रहा दोस्तों? आकाशदीप। क्या रहा है? आकाशदीप। लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद हैं। चित्रावली, लेखक कौन है? उस्मान है। नेक्स्ट है मधुमालती, इनके रचनाकार मंझन हैं। उसके बाद है विनय पत्रिका, लेखक कौन है? तुलसीदास हैं। गोदान, लेखक कौन है? मुंशी प्रेमचंद है। कौन है? मुंशी प्रेमचंद। फिर है प्रेम वाटिका, मोस्ट इंपॉर्टेंट, रसखान है इनके लेखक कौन? रसखान। आगे चलते हम लोग, प्रेम वाटिका तक हमारा हो चुका है। अगला क्या दोस्तों? भ्रमर गीत, मोस्ट इंपॉर्टेंट, लेखक कौन है? नंददास हैं। गीतांजलि मोस्ट इंपॉर्टेंट हाईलाइटेड है, रविंद्रनाथ टैगोर इनके लेखक हैं। प्रभावती के मीरा है, कौन है दोस्तों? मीरा है। नेक्स्ट गीत गोविंद, इनके रचनाकार जयदेव हैं, बार बार पूछा गया। रामचंद्रिका केशवदास, कौन? केशवदास। नेक्स्ट है साकेत, ये भी हाईलाइटेड है, मैथिली शरण गुप्त इनके लेखक हैं। उर्वशी बार बार पूछा गया, रामधारी सिंह दिनकर हैं। जितने इंपॉर्टेंट है सब ले आए हैं दोस्तों आप लोगों के लिए। अगला क्या है हमारा? पंचतंत्र। क्या है दोस्तों? पंचतंत्र। इनके लेखक कौन है? विष्णु शर्मा है। और इस सीरीज का लास्ट है दोस्तों राजतरंगिणी। क्या है? राजतरंगिणी। इनके लेखक कौन है? कल्हड़ है। कौन? कल्हड़। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दी जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.